नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। आपको बता दें कि बैक टू बैक अतिक्रमण हटाने को लेकर अलग अलग राज्यों की सरकार जो है अपने तरफ से आप कह सकते हैं कि निर्देश जारी कर रही है। इसी बीच अब लखनऊ के अकबर नगर इलाके से अतिक्रमण हटाया जा रहा है और योगी सरकार की रिवर फ्रंट बनाने की वहां योजना है, जिसके बाद वहां पर बुलडोजर की कार्रवाई की गई है, जिसके बाद समाजवादी पार्टी को काफी ज्यादा दुख हुआ है। इस अगर आप कहेंगे बुलडोजर की कार्रवाई को लेकर, वो इस मामले को लेकर जो है BJP को घेरती भी नजर आई है। क्या कुछ कहना है समाजवादी पार्टी का और क्या है ये पूरा मामला, विस्तार से समझिए। उत्तर प्रदेश में लखनऊ के अकबर नगर इलाके में आज अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई की जा रही है। आज सुबह से उन मकानों को चिन्हित किया जा रहा जो कोर्ट नहीं गए थे। मौके पर बड़ी संख्या में बुलडोजर और जेसीबी लेकर प्रशासन के अधिकारी मौजूद हैं। अकबर नगर इलाका लखनऊ के कुकरैल नदी के किनारे बसी एक अवैध बस्ती है, जहां एक हजार अड़सठ से ज्यादा अवैध मकान, पचास से ज्यादा दुकानें बनी हैं। यूपी सरकार इस कुकरैल नदी के किनारे रिवर फ्रंट बनाना चाहती है। अकबर नगर में रहने वाले लोगों को पुनर्वास के लिए सभी को पंद्रह लाख रुपए की कीमत वाला मकान चार दशमलव अस्सी लाख में दिया जा रहा है। इससे पहले अकबर नगर की अवैध बस्ती को गिराने की कार्रवाई दिसंबर महीने में हुई थी, लेकिन तब इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अंतरिम राहत जो है दी थी, उन्हें अंतरिम रोक लगाते हुए बस्ती के लोगों को राहत दे दी थी। इलाहाबाद कोर्ट ने प्रशासन को बस्ती के उन लोगों को एक महीने का समय देने को कहा था जिन्होंने कोर्ट में याचिका दायर की थी। इसके बाद प्रशासन ने समय देकर नोटिस जारी किया था। हाईकोर्ट की रोक इक्कीस फरवरी तक लागू की गई थी। अब रोक हटने के बाद प्रशासन फिर से बुलडोजर लेकर पहुंचा है। जानकारी के मुताबिक झुग्गी झोपड़ियों को नगर निगम और एलडीए की टीम द्वारा उन्हें तोड़ा जा रहा है। पक्के मकानों के पहले बनी झुग्गियां झोपड़ियों के सामान को भी बाहर निकाला गया। कोर्ट के फैसले के बाद आगे की कार्रवाई एलडीए की टीम द्वारा की जाएगी। इस दौरान लखनऊ विकास प्राधिकरण, नगर निगम और पुलिस के अफसर मौजूद रहे। हालांकि इस कार्रवाई पर सपा ने नाराजगी जताई। सपा ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर लिखा कि बुलडोजर से आशियानों को उजाड़ने की BJP की गारंटी। लखनऊ के अकबरपुर में गरीबों के मकानों पर बुलडोजर चला, चला रही भाजपा सरकार। नाले पर रिवर फ्रंट बनाने के फर्जी विकास के नाम पर जो ये है, ये बस्ती उजाड़ रहे हैं, उखाड़ रहे हैं मुख्यमंत्री। पीड़ितों को विस्थापित किए बिना ही यह कार्रवाई की जा रही है जो गैर कानूनी है। तो अगर आप देखेंगे तो कह रहे हैं विस्थापित नहीं किया जा रहा है, ये चीजें की जा रही है, लेकिन अगर साफ तौर पर अगर हम आपको बताएं तो ये मामला जो है बहुत पूरी तरीके से स्पष्ट है। पंद्रह लाख का जो मकान है इन्हें कम समय, कम दाम में जो है दिया जा रहा है। इन्हें मौका दिया गया, इन्हें राहत मिली, काफी लंबा समय इन्हें मिला, लेकिन इसके बाद भी ये जाने को तैयार नहीं है, जिसके बाद ये एक्शन इनके खिलाफ जो है लिया जा रहा है। आप थोड़ा ये मामला भी समझिए कि जो मामला है ये क्या है जिसकी वजह से सिचुएशन हो रही है। तो अकबर नगर वन और अकबर नगर टू में कुल हजार अड़सठ जो मकान है और ऐसे में अगर आप देखेंगे दुकानें और शोरूम जो है एक सौ एक पाँच पचास से ज़्यादा जो है बताया जा रहा है कि इसमें जो है आरोप है कि अकबर नगर प्रथम और अकबर नगर द्वितीय के करीब बारह सौ लोगों ने कुकरैल नदी की जमीन पर कब्जा कर मकान, दुकान और शोरूम खड़े कर लिए। अब एलडीए ने करीब चार महीने पहले इनका ध्वस्तीकरण आदेश दिया। इसके खिलाफ करीब सवा सौ लोगों ने कमिश्नरेट से जो है कोर्ट से अपील की थी। कुछ लोग हाई कोर्ट में भी केस दायर किए। उच्च उच्च न्यायालय ने कमिश्नर को सुनवाई का आदेश देकर तब यह कार्रवाई पर रोक लगा दी थी। कमिश्नर कोर्ट के मामले की सुनवाई तो की कभी भी जो है भवन स्वामी मकान, दुकान का जो है स्वीकृत मानचित्र पेश नहीं कर सका। जमीन के मालिकाना हक पर पेपर भी नहीं था। इसके बाद कमिश्नर ने सभी को, सभी की जो अपीलें हैं वो रद्द कर दी और रद्द करने के बाद अब ये मामला जो है देखने के लिए मिल रहा है। बता दें आपको, पिछले साल दिसंबर में कमिश्नर डॉक्टर रोशन जैकब ने अकबर नगर प्रथम और द्वितीय में रह रहे लोगों की अपीलों पर सुनवाई की थी और बताया गया था कि इस दौरान कोई भवन स्वामी, शोरूम मालिक या अपने मकान का नक्शा जो है उनको दिखा ही नहीं पाए, जिनके ऊपर ये मालिकाना हक अपना बता रहे थे। ऐसे में कमिश्नर ने विहित प्रभारी को ध्वस्तीकरण आदेश पर रोक लगाने का आधार ही नहीं मिला और उन्होंने एक साथ करीब सवा सौ याचिकाएं खारिज कर दी। इसके बाद दिसंबर में ही एलडीए के ये जो है परिवर्तन दस्ते में ध्वस्तीकरण की प्रक्रिया जो है शुरू की थी, लेकिन कुछ समय बाद ही कोर्ट के आदेश के बाद बुलडोजर एक्शन जो है रोक दिया गया था। और इसे लेकर जो है अगर आप कहेंगे बुलडोजर एक्शन को लेकर अफसरों की जल्दीबाजी पर टिप्पणी की थी। जस्टिस पंकज भाटिया के बेंच ने कहा था, याची जमीन पर अपना स्वामित्व साबित नहीं कर सके, लेकिन वे यहाँ पर लंबे समय से काबिज है, ये साबित है। इन स्थितियों में बिना उन्हें पुनर्निवासित किए कार्रवाई नहीं चल सकती है। और उसके बाद सरकार ने एक ऑल्टरनेटिव निकाला, इनको जो है ऑप्शन भी दिए, चीज़ें भी इनको कही, लेकिन अगर आप देखेंगे कि अब जो है इस मामले को लेकर राजनीति फिर से शुरू हो गया है। अब इस मामले को एक फिर से हिंदू मुस्लिम का जो अगर आप कहेंगे कि एक रूप जो है देने का प्रयास किया जा रहा है, कहा जा रहा है कि अवैध निर्माण से कोई मतलब नहीं, अतिक्रमण से कोई मतलब नहीं, कहा जा रहा है एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के लोग हैं जिन्हें परेशान करने के लिए ये कार्रवाई की जा रही है, जो सरासर गलत है। इस मामले में एक पैसे की सच्चाई नहीं है। अतिक्रमण है, बारह सौ से ज्यादा लोगों ने वहां पर अतिक्रमण करके घर बना लिए, मकान बना लिए, शोरूम बना लिए, दुकानें खोल ली। और जब इन्होंने याचिका दायर की थी, चीज़ों को लिए बोल रहे थे, तभी इन्हें ऑप्शन दिया गया था कि आपने जो नक्शा तैयार किया घर का या शोरूम का या दुकान का, इसके मालिकाना हक आपके पास है तो इसके तो मानचित्र आपके पास होंगे, इसका सबूत आपके पास होगा, ज़मीन आपके नाम पर है, ये आपके पास कोई डॉक्यूमेंट होंगे। अगर ऐसे कोई डॉक्यूमेंट है तो दिखाइए, लेकिन वो डॉक्यूमेंट भी नहीं दिखा पाए। इसके बाद उन्हें लंबे समय तक के लिए राहत दी गई थी और उन्हें कहा भी गया था कि इसके बाद जो है कार्रवाई की जाएगी, लेकिन फिर भी ये टस से मस नहीं हुई और आखिरकार इतने दिनों की राहत के बाद अब फिर से बुलडोजर की कार्रवाई देखने के लिए मिल रही है। समाजवादी पार्टी इस मामले को लेकर अगर आप देखेंगे तो राजनीति कर रही है, सरकार इसके ऊपर कार्रवाई कर रही है क्योंकि सरकार की कोई योजना है और परियोजना के तहत जो है इसे हटाया जा रहा है ताकि सर, योगी सरकार रिवर फ्रंट बनाने की जो है योजना तैयार कर रही है और ऐसे में जगह इसके लिए काम लगेगा। तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ में अकबर नगर इलाके में अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई की गई। सुबह से मकानों को चिन्हित किया गया जो कोर्ट नहीं गए, बुलडोजर चला। मौके पर बड़ी संख्या में बुलडोजर जेसीबी लाकर प्रशासन के अधिकारी मौजूद थे। अकबर नगर इलाका लखनऊ के कुकरा नदी के किनारे बसी एक अवैध बस्ती है। यहाँ हजार अड़सठ से ज्यादा अवैध मकान, एक सौ से ज्यादा दुकान और शोरूम वगैरह बने हैं। यूपी सरकार इस कुकरैल नदी के किनारे रिवर फ्रंट बनाना चाहती है, जिसके लिए जमीन को खाली कराना बहुत ज्यादा जरूरी है। और सबसे बड़ी चीज है कि इसके ऊपर बारह सौ से ज्यादा लोगों ने मिलकर अतिक्रमण किया है, तो अतिक्रमण को हटाने का काम बुलडोजर के द्वारा किया जा रहा है। अकबर नगर में रहने वाले लोगों के पुनर्वास के सभी के लिए सभी को पंद्रह लाख रुपए की कीमत वाला मकान महज चार लाख अस्सी हजार रुपए में दिया जा रहा है। इससे पहले अकबर नगर की अवैध बस्ती को गिराने की कार्रवाई दिसंबर महीने में हुई थी, लेकिन तब इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अंतरिम रोक लगाते हुए बस्ती के लोगों को राहत दी थी। इलाहाबाद कोर्ट ने प्रशासन को बस्ती के उन लोगों को एक महीने का समय देने को कहा था जो अब पूरा हो चुका है। और कोर्ट ने जो फैसला दिया था, जो अपनी बात कही थी, उसके बाद एक महीने का समय पूरे होने के बाद प्रशासन ने समय देकर नोटिस भी जारी किया था, लेकिन ये लोग टस से मस नहीं हुए। हाईकोर्ट की रोक इक्कीस फरवरी तक लागू की गई थी। अब रोक हटने के बाद प्रशासन फिर से बुलडोजर लेकर पहुंच गई है और अपना काम जो है वो करती नजर आ रही है। तो ऐसे में हमने आपको ये जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया है कि यह पूरा मामला क्या है। तो इस तरीके से हल्द्वानी के बाद अब अगर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश के लखनऊ में भी बुलडोजर एक्शन जारी है और पूरी तरीके से अवैध कब्जा से जमीन को मुक्त कराने को लेकर योगी सरकार जो है लगातार बुलडोजर की कार्रवाई करती नजर आ रही है, जिसके बाद इस मामले को लेकर जमकर बयानबाजियां भी देखने के लिए मिल रही है। और अब इस मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करेगा। धन्यवाद।